Hello dear students, welcome to our class Kids Reading Practice at Home. In our last video, we studied about phonic words. ए वाले साउंड करवाए थे आपको मैंने जिसमें ए का साउंड था A T at A N N B A D bed का बेड ऐसे। फिर ई के साउंड करवाए थे जिसमें ई एन वाला साउंड था ये देखिए आपके पास सामने है अभी। फिर ई टी वाला साउंड भी था और ई डी वाला भी था जो काफ़ी हमारा इंटरेस्टिंग रहा बहुत ही ईजी भी था। और अभी हमें आगे बढ़ना चाहिए। ये भी हमारा हो गया था जो भी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। और आज हम न्यू साउंड लेने वाले हैं जो है हमारा आई। आई वाला साउंड ले रहे हैं हम यानी फ़र्स्ट हमारा क्या क्या हो चुका है ध्यान से देखिए। ए हो गया यस वेरी गुड ई हो गया हमारा और आज हमारा टर्न है आई के साउंड्स को रीड करने का ओके तो शॉर्ट आई वर्ड्स यानी आई वाले जो वर्ड हैं उनको हम रीड कर रहे हैं। आई का जो Phonic Sound होता है वो होता है ई। सबको पता है? यस वेरी गुड तो देखिए बेटा फ़र्स्ट है B I G B I G बहुत ही अच्छा वर्ड है। अच्छा क्या इसको आपने कई बार देखा भी होगा। बिग आपने सुना होगा ना नाम? ये तो मेरी बिग बॉटल है, ये तो मेरा बिग बैग है, या टीवी पे एक शो भी आता है, आपको पता होगा तो बिग बॉस आता है ना, तो उसमें भी आता है बिग। तो बी आई जी बी का ब, यहाँ देखिए बेटा, ब, आई का ई और ग, तो ये ई की मात्रा जब ब पे लग गई तो ये बना बी और ग, क्या बना? बिग। क्या बना बेटा? बिग। अब डी आई जी क्या बनेगा? सिंपल डिग। क्या बनेगा? डिग। एफ़ आई जी क्या बनेगा? फिग। एल आई जी बनाइए, एल का ल, आई की आई जो है उसकी ई की मात्रा लग जाएगी ल पे और ग, तो बनेगा लिग। फिर M I G mig, N I G nig, P I G pig, R I G rig, S I G sig, T I G tig, W I G wig. कर पाएँगे आप? तो चलिए अभी मैं आपको अंडरलाइन करती जाऊँगी और आप रीड करिए ताकि मुझे पता चले कि आप कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। बताइए ये क्या है? हम्म ये फर्स्ट वाला, हम्म गुड। हम्म अगर आपने इसको डिग बोला है सेकंड वाले को तो राइट, यस। थर्ड वाला फिग, हम्म लिख, Mig, nig, pig, rig, sig, tig, wig. Good. अब देखिए B I T, I T it तो आपने सुना ही होगा। It, it is, it is cow या फिर इट इज़ डॉग, इस टाइप से। तो इट का जो साउंड है वो इट ही रहने वाला है और ई की जो मात्रा है वो आगे लग जाएगी, आगे वाला जो साउंड होगा उसके साथ। तो डी आई टी, ड के साथ इट लग गया तो ड ईट। क्या बना बेटा? डाइट, डाइट बोलो, डाइट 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 डाइट, डिट। क्या बना? डिट, यानी कि मात्रा उसकी उस पर लग गई और आई की जो फ्रीक्वेंसी थी उसको हमने बढ़ा दिया। फिर है फर्स्ट होना चाहिए बिट और फिर है डिट, सॉरी फर्स्ट है बिट, फिर है dit, F I T fit, H I T hit, T I T tit, M I T mit, N I T nit, P I T pit, R I T rit, T I T tit. I think ये टू टाइम है, ऊपर वाला उसको लिट समझ लीजिएगा आप, एल आई टी वाला। फिर S I T sit, W I T wit और Z I T zit. Okay, ये और भी इजी है और अगर आप इसको प्रैक्टिस करते हो तो काफ़ी फ़ायदेमंद भी रहेगा आपके लिए। फिर है बिन, देखिए in, I N in, you know, यानी आप सब जानते होंगे I N इन होता है। तो वही जो इन है उसके आगे हमें अगला जो आगे जो उसका लेटर है उसका साउंड को ऐड करना है। तो बिन, बी आई एन, ब ई न, ब ई न, बीन, क्या बनेगा? बिन। फिर डी आई एन, ड ई न, ड ई न, डिन। एफ आई एन का फिन, एच आई एन का हिन, I N in, L I N Lin, K I N किन, M I N मिन, एन I N निन, P I N pin, R I N Rin, S I N sin, T I N tin. तो ये जो आपका आई वाला साउंड है उसको मैंने आपके सामने शो कर दिया है। आई थिंक आपको ये समझ में आ गया होगा और आप इसको अच्छे से पढ़ भी रहे होंगे। और कुछ बच्चे तो ऐसे भी होंगे जिन्होंने इसको पहले से ही देखते ही समझ लिया होगा, यानी कि मेरे बताने से पहले ही उस, उनको ये आता होगा। तो ऐसे जो भी बच्चे हैं उनको मेरी ओर से excellent cute students, please carry on, अपना काम अच्छे से करते रहिए और पढ़ाई में ऐसे ही ध्यान रखिएगा।
उम्मीद है जल्दी से हमारी स्कूल खुल जाएगी, लेकिन तब तक आपका अपनी पढ़ाई में ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। ओके तो मिलेंगे अगले वीडियो में, जिसमें होगा नीचे वाले ये हमारे आई वाले साउंड है, जिनको मैं रीड कराऊँगी। और अभी ये आपका वर्क है, जो अपनी नोटबुक में करना है आपको एज इट इज़ और इसको रीड करना है। Okay thank you.